तो दोस्तों चलिए यहाँ पर बात करेंगे जी टी ट्वेंटी का मुकाबला जो खेला जाएगा, BTM versus MON के बीच मुकाबला खेला जाएगा। कब खेला जाएगा मेरे भाई? तो नाइट में साढ़े आठ बजे खेला जाएगा। तमाम चीज़ें देखेंगे, बड़े-बड़े प्लेयर आपको खेलते हुए नज़र भी आएंगे, उनके ऊपर भी हम लोग बात करेंगे। लेकिन अगर यदि आप इस मुकाबले को हमारे साथ खेलना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर मिलेगा आपको फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल का team, pitch report, playing 11, यानी एक शानदार टीम बनाने में जितने चीज़ों की आवश्यकता होती है मेरे भाई, सारा कुछ टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करता हूँ। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा या फिर वीडियो का फर्स्ट कमेंट जो होता है वहाँ पर लिंक होगा, ब्लू कलर में सौरभ सामाजिक चौरासी, उसी पे क्लिक यानी टच करोगे सीधे हमारे टेलीग्राम चैनल पचपन के सब्सक्राइबर वाले पे आ जाओगे, बिल्कुल फ्री में टीम वगैरह हर अपडेट लेकर जाओगे। अब चलिए एनालिसिस की ओर चलती है। एवरेज स्कोर इस पिच की बात की जाए तो 130 प्लस है। हाईएस्ट स्कोर यहाँ पर दो सौ अड़तीस रन बनाए, पाँच विकेट के नुकसान पर और छप्पन रनों के अंदर भी टीम लुढ़क गई है। याद रखना, बैटिंग के लिए बढ़िया रहता है, लेकिन हाँ चीज़ों को समझना होगा। फाइनल पिच रिपोर्ट आएगी और तो उनके अनुसार हम लोग अच्छी तरीक़ा से पता कर लेंगे। टोटल 40 मैच यहाँ पर खेला गया। भाई यहाँ कोई काम कोई करता है कि नहीं, दिन भर मैच ही खेलता है क्या? 40। बैटिंग फर्स्ट 12 विन किया, बैटिंग सेकेंड 28, यानी कि टॉस जीतो बॉलिंग चुनो, सामने की टीम को सस्ता में रोको और यहाँ से अपने आसानी से लक्ष्य को पीछा करो। स्कोरिंग पैटर्न डेढ़ सौ रन चौबीस बार बनाए, एक सौ पचास से एक सौ उनसत्तर रन छः बार, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे दो बार, एक सौ नब्बे प्लस आठ बार। अब यहाँ पर देखो एक मुकाबला खेला गया बी भी सी के वर्सेस टी एन, कब खेला गया? 26 जून 2024 को। भी सी के की टीम 110 बनाती है 10 विकेट गंवा कर, और ये दो विकेट के नुकसान पे 111 रन हासिल कर लेते। फर्स्ट इनिंग में सात विकेट फास्ट गेंदबाज ले जाता है, तो फर्स्ट इनिंग में स्पिनर दो विकेट, सेकेंड इनिंग में इस पेसर्स को एक विकेट तो स्पिनर को भी एक विकेट, यानी कुल मिलाकर पेसर्स को ज़्यादा मदद है। हाँ स्पिनर को भी मदद रहेगा, क्वालिटी स्पिनर होना चाहिए, और सेकेंड इनिंग में वो बढ़िया करके भी दिखा सकता है। तो यहाँ से टोटल ग्यारह विकेट, आठ विकेट पेसर्स, तीन विकेट स्पिनर मिला है। अब देखो लास्ट दस मैच यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ से लास्ट टेन मैच का तो खास है नहीं, एक मैच खेला गया दोनों टीमों के बीच, तो एम ओ एन की टीम ने एक विन किया। रिसेंट फॉर्म भी एम ओ एन की टीम का बहुत तगड़ा था, win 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 loss win ऐसे करके। अब बी टी एम की टीम जो है हर बार लॉस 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 करके आ रही है, क्या इस लॉस को तोड़ पाएगी, बड़ा सवाल। अब यहाँ से देखा जाए बीटी की टीम का देखोगे रहमतुल्लाह गुरबाज कमाल का प्लेयर है भाई, अफगानिस्तान से बिलोंग करता है, आपको पता होगा। एच जजाई ये भी एक बाएं हाथ का ताबड़तोड़ हिटर, ये भी अफगानिस्तान का प्लेयर है। मोहम्मद वसीम ये भैया अफगानिस्तान का नाम मैं भूल रहा हूँ, मोहम्मद वसीम काफ़ी तगड़ा खेलता है, ये शायद यूएई से खेलता है, हाँ यूएई का प्लेयर है, काफ़ी कमाल का प्लेयर है, कमाल का। शकीब अल हसन आप इनको जानते हो, बांग्लादेश का स्टार ऑलराउंडर, हालांकि थोड़ा सा बल्लेबाजी गेंदबाजी अभी रिसेंट फॉर्म उतना खास नहीं चल रहा है, लेकिन फिर भी आपको बढ़िया करते हुए नजर आएंगे। परगत सिंह भाई यूएसए का प्लेयर है। परगत सिंह सौरभ नेत्रवालकर लोग के साथ जो खेल रहा था वहाँ का ये प्लेयर है, ठीक ठाक है, उतना खास नहीं है। इफ्तिकार अहमद पाकिस्तान का हार्ड हिटर है, जिनको चाचा के नाम से जाना जाता है। डेविड विजे नमीबिया का प्लेयर है मेरे भाई, कमाल का, ये भी ऑलराउंडर है, कैप्टन वीसी भी दे सकते हो। ओडियन स्मिथ भाई गला जैसे थोड़ा सा गला फूला जैसा आपको नजर आएगा, ये वेस्ट इंडीज का, ये भी एक बढ़िया ऑलराउंडर है, गेंदबाजी करेगा, बल्लेबाजी भी ठीक ठाक छक्के चौके जड़ता है। वेस्ट इंडीज के देखो कोई भी बल्लेबाज उठा लो भाई, वो अच्छा खासा आपको बल्लेबाजी करके दे ही देगा। डी हेलिगर ये भी यूएसए के टीम से खेलता है और आपने देखा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में अच्छा प्रदर्शन भी किया था। इनके अलावे शरीफुल इस्लाम ये बांग्लादेश का तगड़ा गेंदबाज है। इनके अलावे तजिंदर सिंह, इनका रिकॉर्ड उतना खास मुझे लगा नहीं, तो ये प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन होना चाहिए। आर गुरबाज का रिसेंट फॉर्म पे नज़र डाली जाए, देखो टोटल तो 25 का, रिसेंट फॉर्म 30, 0, 23, सत्तावन नबाद 27 ऐसे करके आ रहा है। हसमतुल्ला जजई की बात की जाए मेरे भाई 27 का एवरेज इनका क्रिकेट करियर कहता है। रिसेंट फॉर्म 22, 64, 35, ये तीन पारी अच्छी आई है। मोहम्मद वसीम इन्हें तगड़ा माना जाएगा, अभी जो लीग चल रहा था श्रीलंका का वहाँ पर ये ठीक ठाक खेल रहा था और अपने देश के लिए तो बहुत बेहतरीन खेलते हैं। रिसेंट फॉर्म 50, एक 35 नाबाद भी आया था, तो ठीक ठाक प्लेयर है। Shakib Al Hasan recent form zero plus zero run, सात रन प्लस जीरो विकेट, पैंतीस रन बनाए फिर जीरो, अठारह रन बनाए एक विकेट, दोनों चीज़ करता है तो इंपॉर्टेंट रहेगा। फरगत सिंह की बात किया, जीएल पर ट्राई करना, ज़्यादा खास मौका मिले तब ये बेहतर है। इफ्तिकार अहमद पार्ट टाइम गेंदबाजी, फुल टाइम बल्लेबाजी, लेकिन बात है इनका बल्लेबाजी बहुत नीचे। डेविड विजय ये इंपॉर्टेंट रहेगा, सत्ताईस प्लस एक विकेट, एक प्लस एक विकेट, चौदह प्लस जीरो विकेट, नौ नाबाद प्लस तीन विकेट, और इनका क्रिकेट करियर भी बहुत बढ़िया है। ओडियन स्मिथ ये भी ठीक ठाक है, कितने गेंदबाज के साथ खेलते हैं, क्या इनको कितना ओवर मिलेगा, उन बातों पर भी निर्भर करेगा। डी हाइलेगर की बात की जाए, ये दोनों चीज़ करेगा, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। यूएसए का स्टार ऑलराउंडर है, खासकर गेंदबाजी ऑलराउंडर है। शरीफुल इस्लाम ठीक ठाक आपको गेंदबाजी करके देगा और पहले गेंदबाजी में ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तजिंदर सिंह जीएल पर ट्राई करना खास मुझे लगा नहीं। यहाँ से कोई बेंच का प्लेयर खेलेगा तो उनके ऊपर मैं सारा कुछ टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, टेंशन नहीं लेना है। अब यहाँ से देखा जाए एमओएन की टीम की बात करें, क्रिसलिन के साथ टीम सेफर्ट आना चाहिए। जी इरासमस भाई नमीबिया का स्टार प्लेयर, ये भी अपने देश का स्टार माना जाता। स्पिन गेंदबाजी करेगा, बल्लेबाजी काफ़ी बढ़िया। ए उमर जई अफगानिस्तान का उभरता हुआ सितारा, जो कि लगातार आपने देखा होगा गेंदबाजी बल्लेबाजी दोनों से अच्छा कर रहा है।
प्रवीण कुमार ठीक ठाक ये भी प्लेयर है, लेकिन जीएल पर ट्राई करना। डी बजवा भाई ये आक्रामक बल्लेबाज है, ये भी यूएसए से बिलोंग करता है और बड़े बड़े शॉट के लिए ये जाने जाते हैं, बड़े बड़े शॉट लगाते हैं। अयान अफजल खान बहुत बढ़िया, ये भी शायद ये भी यूएई से बिलोंग करता है और ठीक ठाक स्पिनर है, आपको पावर प्ले में भी कुछ ओवर डालते हुए नजर आ सकता है। इनके अलावा युवराज, मुझे नाम ही मेंशन नहीं पता चल रहा है, मैंने बताया मोबाइल हमारा थोड़ा सा क्रेक है वहाँ, तो पता नहीं क्या नाम है, मैं बोल रहा हूँ। मोहम्मद सैफुद्दीन ये बांग्लादेश से बिलोंग करता है, ये भी काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर है, गेंदबाजी काफ़ी बढ़िया। केसाना यूएसए का है। नवीन अलग क्यों कैप्टन वीसी दे सकते हो, पहले गेंदबाजी करे तो डेथ का बेस्ट गेंदबाज माना जाता है। वर्ल्ड कप में इन्होंने अफगानिस्तान के लिए गजब का प्रदर्शन किया, गजब। जहूर खान की बात की जाए भाई, ये यॉर्कर पे यॉर्कर मारते हैं, यूएई के लिए जाने जाते हैं और लंका लीग के पहले मुकाबले में इन्होंने अपने पहले ही ओवर में विकेट ले गया था। क्रिसलिन का रिसेंट फॉर्म बहुत ज़्यादा गड़बड़ है। टीम सेफर्ट का रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा है, सैंतालीस बासठ नवाज चवालीस तेईस सोलह लंका लीग खेल के आ रहे हैं। जी रासमस यहाँ से इंडिया के खिलाफ खेला था, क्या था पंजाब वर्सेस नमीबिया जो चल रहा था वो मैं कवर भी कर रहा था। तो यहाँ से देख सकते हो जी रासमस यहाँ से तिरसठ प्लस दो विकेट, छत्तीस प्लस जीरो, प्लेयर काफ़ी बढ़िया, ट्राई करना चाहिए। अजमतुल्ला उमरजाई ये भी एक बढ़िया ऑलराउंडर है, तो इनको भी ट्राई करना चाहिए। एक विकेट, छब्बीस प्लस जीरो विकेट, चौदह नबाद प्लस एक विकेट, चौबीस नबाद प्लस एक विकेट, दो विकेट ऐसे करके आ रहा है। डी बजवा की बात की या आक्रामक बल्लेबाज बड़े बड़े शॉट लगाते हैं। अयान अफजल खान की बात की जाए दो विकेट, तीन नबाद एक विकेट, तीन विकेट, जीरो विकेट, तीन विकेट, भाई कमाल कर रहा है। इनके अलावा दोस्तों यहाँ से देखा जाए तो मोहम्मद सैफुद्दीन की बात करें, इनका भी रिसेंट फॉर्म देखो एक विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, एक विकेट ऐसे करके आ रहा है। के साना का यहाँ से देख सकते हो एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट है, बाकी फ्लो फ्लो सा नजर आए। नबीन अलक्यू ये इनका रिसेंट फॉर्म जरूर गड़बड़ है, लेकिन बाकी गेंदबाज से ज़्यादा इन्हें तवज्जो देना चाहिए। जहूर खान एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, भाई रिसेंट फॉर्म कमाल का है, तो इनके ऊपर भी जाएंगे और डेथ का बेस्ट गेंदबाज मानना भी जाता है। यहाँ से बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। तो आशा करता हूँ मेरे भाई हमारे टेलीग्राम चैनल पे आप लोग ज्वाइन कर लिए होंगे और अभी तक अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो कर देना। अब चलिए ड्रीम इलेवन के फाइनल टीम क्रिएट करने की ओर चलते किस प्रकार से हम लोग बनाएंगे। जी हाँ मेरे भाई कॉम्बिनेशन देखेंगे, लेकिन इससे पहले यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दो। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना तो इंस्टा पे भी मैसेज कर सकते हो। देखो विकेट कीपर की बात किया तो are Gurbaz, team Seifert दोनों के साथ जाना चाहिए, दोनों का रिकॉर्ड बहुत बढ़िया, दोनों अच्छे फॉर्म में भी चल रहे हैं। क्रिसलिन का फॉर्म थोड़ा सा मुझे गड़बड़ लगा, इस जजाई भी मुझे नहीं, वसीम मोहम्मद के साथ मैं जाना पसंद करूंगा। ठीक ठाक ये बल्लेबाजी कर रहे हैं। फिलहाल ऑलराउंडर सेक्शन में आते हैं Shakib Al Hasan, A Omarzai, David Wiese, G Erasmus, Iftikhar Ahmed कितना ओवर डाल सकता है क्या, उनके ऊपर बात करेंगे। एस्टोनेगर खेलने के चांस थोड़ा कम है, इस वजह से मैं इनको अभी ड्रॉप करता हूँ। गेंदबाजी में हमारे पास नवीन अल हक्यू रहेगा, मोहम्मद सैफुद्दीन रहेगा, सैफुल इस्लाम हमारे टीम पे होना चाहिए, डी हेलेगर यहाँ से होना चाहिए। अब देखो ओ स्मिथ है यहाँ से, ये भी ठीक ठाक प्लेयर है। अयान अफजल खान को मैं लेने को सोच रहा हूँ, तो मैं किनके जगह लूँ अयान अफजल खान को, क्योंकि ये ठीक ठाक प्लेयर है और आपको अच्छा खासा प्रदर्शन करते हुए नजर आएंगे। तो हमें लगता है यहाँ से मैं एस इस्लाम को अभी फ़िलहाल के लिए मैं ड्रॉप करता हूँ, यहाँ से अयान अफजल खान के ऊपर जाता हूँ। क्वालिटी स्पिनर है मेरे भाई और ऐसे स्पिनर हर बार अच्छा खासा साबित करके चला जाता है। देखो शकीब अल हसन कैप्टन का फिलहाल बढ़िया चॉइस तो है, लेकिन इनका फॉर्म थोड़ा सा गड़बड़ चल रहा है। मैं फिलहाल के लिए अभी सेफ जा रहा हूँ, वो अलग की बात है, लेकिन लाइनअप के बाद मुझे वैसा लगा तो मैं अदर के ऊपर जा सकता हूँ। डेविड विजय, जी इरासमस या फिर मैं किसी डेथ गेंदबाज जैसे कि यहाँ से नवीन एल हकी हो गया, डी हेलेगर हो गया, या फिर डेविड विजय की टीम गेंदबाजी कर डेविड विजय को भी मैं कैप्टन दे सकता हूँ। तो फिलहाल के लिए अब ये टीम सेव करके रखो, इसमें जो भी चेंज होगा आपको अपडेट कर दिया जाएगा अपने Telegram channel domestic playing 11 पे।